हैलो फ्रेंड स्वागत आपका एक और नए वीडियो में और आज के वीडियो का टॉपिक है कम्यूनिकेशन फ्रेंड स्यदी हम आज अपने वरतमान और भूतकाल की जीवनशेली की तुलना करें तो कम्यूनिकेशन ही एक ऐसा इलिमेंट है जो हमारे दैनिक जीवन को आसान और सरल बनाता है टेकनलोजी के विकास से यदि कुछ आसान हुआ है तो वो है कम्यूनिकेशन जो पूरे विश्व को एक ग्लोबल विलेज में कनवर्ट करता है और हमें दुनिया को जानने का एक नया दृष्टिकोन मिलता है Friends, Communication Word basically Latin Word Communist से मिलकर बना है जिसका अर्थ है Sharing, Sending and Receiving of Any Information Friends, सरल भासा में Communication दो या दो से अधिक लोगों के बीच किसी आईडिया का एक्सचेंज है यह मूल रूप से एक continuous process है इंटरनेट के revolution ने पिछले कुछ दसकों से Communication को काफी आसान बना दिया है Social Media platform की सिर्फ एक post आज किसी भी community में एक बड़ा बदलाव लाने में समर्थ है Friends, Communication केवल दो व्यक्तियों के बीच बातचीत तक ही सीमित नहीं है बलकि Communication एक multi-dimensional है जो कई परकार से अलग-अलग communities और classes में flow करती है उधारन के लिए TV पर आने वाले advertisement और movies भी Communication का ही एक आयाम है जो नए ideas और perceptions को लोगों तक पहुचाने का काम करती है Friends, Communication मूल तर दो परकार की होती है Verbal और non-verbal Verbal communication letters, memos, emails और face to face और telephone के माध्यम से की जा सकती है जब कि non-verbal communication में words का उप्योग नहीं किया जाता यह communication attitude, actions, appearances के माध्यम से किया जाता है और body language, distance, voice और touch इसमें मुक्य भूमी का निवाते है Friends, आज का ही वीडियो आपको कैसा लगा इसे जरूर comment करके बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी शेर करें और मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में